हेलो स्टुडेंट्स स्वागत है आप सभी का हमारी सेजुकेशनल यूट्यूब चैनल हैडवे ऑनलाइन ट्यूटोरियल में आज के इस वीडियो में जानेंगे कौन से वर्ब में एश चैनल याई एश लगाया जाता है और नाउन को प्लूरल बनाते समय ऐस लगाए याई एस लगाए और कौन से में वी एस लगाया जाता है तो जडि आपको भी इन सभी में डाउट है तो इस वीडियो को शुरु शूरू से कर आंधि तक देखिए आपका डाउट हंड़ verb, simply add, as बहुँ सारे दीकतर noun और word में हम लगाते हैं as, plural बनाते समय नाउन में देखिए, cow का हो जाता है cowS, ball का ball book का books, ये तो हो गया noun, अब देखिए, verb में क्या होता है वर्ब में run का runs it का it's, cut का cut इसमें तो आपको किसी प्रकार की परिशाने नहीं होगी यो कि इसमें सिंपल आपको सिर्फ एस लगाना है इसमें किसी प्रकार का रूल फॉलो नहीं होता है आगे देखते हैं सेकंड नमबर जो रूल है आपको वावल जो होता है देखिए हाँ पर क्या है ए आई ओ यू यू यह जो है यह वावल है स्वर है इंग्लिस लिंग्विस के तो यह अगर है और उसके बाद वाव आता है कहने का मतलब यह है कि किसी भी सब्द के अंतिम जो वर्न है या लेटर है वो वाव है और उसके जिस्ट पहले वावल आता है तभ आपको वाहाँ सिर्फ S लगाना है देखिए की के य वाई देखिए य के पहले E है जो की एक स्वर है उसमें देखिए सिर्फ क्या किया गया है वाई के बाद S जोड़ दिया गया है उसे पार रेडियो में देखिए यहाँ पर O है मैंने कहा Y हो या ही O हो उसके पहले अगर वावे लाता है तो आपको सिर्फ और सिर्फ S लगाने हैं कुछ exception हो सकते हैं देखे Y का YS सब देखते हैं वर्ब में वर्ब में भी same rule follow होता है Y के पहले A है play में देखिए तो play का place हो गया enjoy में Y के पहले O है तो यहां पर enjoy हो गया ठीक है अगला रूल देखते हैं रूल नमबर 3 add ES आपको कैसे और कहां पर ES डालना है इसे सबसे बड़ा परसानी होता है बच्चों में तो कहां कहां पर ES डालना है यदि किसी सब्द या नाउन के अंत में O हो, CH हो, SH हो, S हो, SS हो, X हो, Z हो तो कुछ नहीं करना है आप इस चीज को याद कर लीजिए दिमाग में रख लीजिए कि आपको वहां पर ES ही लगाने हैं आपको plural मनाने के लिए आ जाता है एक्जाम में या आपको present simple अगर आप बना रहे हैं तो वहां पर third person ही से it a name के लगेगा और कहां पर S लगएगा वहां पर परसाने नहीं होने चाहिए ना उनके बस बस कहो गया बस यहां पर ऐसे देखे लाष्ट में कीस कीस कहो गया किसे तेक्स का हो गया टैक्स एखसले ये स्लेगा बैंटक का बैंक vários इसपार डीज कर दीछ सब् ser गोए और लए थैंस को जाता है करण जाता है किस कस और इस का इच के एच अर यहां पर यंच लगा है सभी में मैंने आपको पहले ही बता दिया यदि ओ आए सी एच आए एस आए डबल एस आए एकस आए या जेड आए तो आपको ईएस ही लगाने हैं कुछ एक्सेप्शन हो सकते हैं किसी भी लेंग्विज में लेकि 98% यह आपका रूल अबका फॉलो होगा तो इस यह भी कफी कॉंप्लिकेटेड होता है किसी भी नाउन या वर्व का लास्ट अक्षर जो लास्ट लेटर है वह वाय हो और उसके जेस्ट पहले यह यादि आप कॉंसोनेंट हो कॉंसोनेंट क्या है मैं पहले बता चुका हूं एई आई ओ यू को छोड़कर इंग्लिस में तो आपको वाय के पहले दिखते हैं तो आपको वहां पर क्या लगाना है आई एस लगाना है उस वाय को हटा के ठीक है इंक्यामपल में देखते हैं बेबी तो यहाँ पर वाय को हटा दिया गया है आपको क्या लगाना है आई एस फैरी फैरी के बाद देखिए वाय को हटा आपके य जुफा है यहां पर क्या है को थो कारण त Durham होने के कारण आपको क्या करना है वहाँ पर इसको तना है वको याट कि पर दी एख इस को फिर रहिए रहे है और गया है और और न रहिए कह लेके चाहे तो रख सकते हैं या आपने कॉपी में नोट कर लीजे ताकि आपको पर्मनेंटली आपको याद हो जाए क्योंकि आपके बहुत नाम आने वाले हैं नेक्स देखे एड वी एड़ फॉर मॉस्ट नाउन वर्फ ये अिंड इन एफ और एफ फई देखिए यहाँपर समझते हैं नाउन में देखे लीजय इस पर बात कर रहे हैं हम वी ए एक वं त लगाते हैं देखिए यदि किसी भी वर्ड के आँखरी में आपको एफ या एफ वे तोशे प्लूरल बनाने की लिए नाउन में आपको करना क्या है एक को हटा दीजिए और लगा दी कि तहस को हटा करें क्लीज़े अधर इस देखें लेफ कर सब्सक्राइब वोल्फ को जाता है अब इसके वर्फ देख लेते हैं इसमें पहला innovator Dio and अन्त में आया है F, तो F को हटा देंगे और लगा देंगे V,E,S तो यह हो जाएगा लॉस, अगरा देखते हैं, हाफ, H,A,L,F, F को इसमें भी हटा देंगे और लगा देंगे V,E,S, तो यह भी हो जाएगा हाउस, तो आज का वीडियो यहीं पर खतम करता हूं, असा करता हू कि आपको यह वीडियो समझ में आ गया होगा, ने भी मैं आपको कुछ रूल से यहां पर बताया हैं, उनके स्क्रीन सॉट ले लीजिए, या फिर इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए, और इसको बार बार देखे ताकि दिमाख में आपके यहां आ जाए, और आप जब तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, और इस वीडियो को ज़्यादा पर ज़्यादा सेयर करना ना बूलें, ताकि आपके दोस्त, आपके फ्रेंड को भी इस रूल्स के बारें पता चले, ताकि उनके भी उन्हें भी अगर इस बारे में अगर कोई कठनाई है इस विशह पर कोई कठनाई है तो उन्हें उनके कठनाई का निवारण हो सके चलिए आज के वीडियो यहीं खतम करता हूं थैंक्यू फॉर वाचिंग है वान नाइस डे